मुहमत खान जी, मुख्य मंत्री स्पिन्ना राई भीजाएं जी, केंद्रिय मंत्री मंदल के मेरे सहियोगी गहाँ, अन्य महनुभाव, मैं केरला के निवासियों को इन सुविधाओं के लिए बधाई देता हूँ, साथियों, पोर्ट, शिपिंग और इनलेंड बोटर वेज के सेक्टर में इज अप डूइंग बिजनेस बढाने के लिए, पिछले दस वर्सों में केंद्र सरकार द्वारा अनेक रिफॉर्म्स किये गए हैं, इससे पोर्ट में अधिक इन्वेस्टमेंट आया है और ज्यादा एम्प्लोईमेंट जनरेट हुआ है, इंडियन स्वीफेरर्स उससे जुड़े जो नियम थे, उसमें किये गए रिफॉर्म्स की वज़े से, पिछले दस साल में इंडियन स्वीफेरर्स की संख्या में एक सो चालीस परसंट की वृद्धी हुई है, देश के भीतर, वाटर वे के उप्योग से, अब पैसेंजर और कारगो ट्रांस्पर्ट में नई तेजी आई है, साथियों, जब सबका प्रयास होता है, तो परिणाम और बहतर मिलते हैं, बीते दस वर्सों में हमारे पॉर्ट्स ने डबल डिजिट एन्यूल ग्रोध हासिल की है, दस वर्स पहले तक हमारे पॉर्ट्स पर सिप्स को लंबा इतजार करना पड़ता था, उनको अनलोड करने में बहुत टाइम लगता था, अब सित्यां पूरी तरफ बदल चुकी है, आज भारत, शीव टर्न एराउंड टाइम में, दुनिया के कई विख्षित देशों से भी आगे निकल चुका है, शाथियों, आज दुनिया भी ग्लोबल ट्रेड में भारत की भूमी का समझ रही है, जी ट्वेंटी समीट के दौरान भारत ने मिडल इस्ट यूरोप एकनोमिक कोरिडोर के जी प्रस्ताव पर सहमत ही बनी, वो इसी भावना का प्रमाण है, ये कोरिडोर विख्षित भारत के निर्माण को बहुत बल देगा, इससे हमारी कोस्टल एकोनोमी को बड़ी ताकत मिलेगी, हाल ही मैं मेरिटाइम अमरित काल वीजन भी लाउंच किया गया, विख्षित भारत के लिए हम अपनी समुद्री ताकत को कैसे ससक्त करेंगे, इसमें इस लक्ष का रोड मैप है, भारत को दुनिया की एक बड़ी मेरिटाइम पावर बनाने के लिए, हम मेगा पॉर्ट्स, शिप बिल्डिंग और सिप प्रेपेर ट्रस्टर्स जैसे इंफरसेक्टर बनाने पर जोड़ दे रहे हैं, साथियों केरला में आज जिन तीन प्रोजेक्ट्स का लोकारपन हुआ है, उनसे मरिटाइम सेक्टर बैट, इस शेत्र की हिस्सेदारी और बड़ेगी है, नया ड्राइडॉक भारत का नेशनल प्राइड है, इसके मनने से यहाँ बड़े जहाज, बड़े वेसल तो आही सकते हैं, साथ ही यहाँ शिप बिल्डिंग और शिप रिपेर का काम भी संबव होगा, इससे भारत की विदेश्वा पर निरबरता कम होगी, और जो पैसा हम विदेश बेचते से, वो देश में ही लगेगा, इसके साथ यहाँ शिप बिल्डिंग, शिप रिपेर सेक्टर में नई स्किल्ज पैदा होगी, साथियों, आज इंटरनेशनल शिप रिपेर फैसिलिटी का भी लोकारपन हुआ है, इस प्रोजेक्ट से कोची भारत का और भारत एसिया का एक बड़ा शिप रिपेर सेंटर बनने बारा है, हमने देखा हैं कि आएनेश विकरांद के निर्माण के दोरान किस प्रकार अनेक MSMIS को सपोर्ट मिला था, अब जब सिप बिल्डिंग और रिपेर की इतनी बड़ी फैसिलिटी यहां बनी है, तो इससे MSMIS का एक नया एको सिस्टिम बनेगा, जो नया LPG Import Terminal बना है, इससे कोची, कोइमटूर, इरोड, सेलम, कालीकट, मदुराई और त्रीची में LPG की जरुरते पूरी होगी, इससे इन इलाकों में इंडिस्ट्री और दूसरी एकोनोमिक डेवलप्मेंट को, भी मदद मिले कियों और नए रोजगार भी बनेंगे, साथियों, कोची शिफ्याड आज आधुनिक और ग्रीन टेक्लोलोजी से लेस, मेड इन इंडिया वेसल्स बनाने में भी अग्रणी है, कोची वाटर मेट्रो के लिए जो इलेक्ट्रिक वेसल्स बनाए गए है, वो प्रसंस नहीं है, आयोध्या, वाराणसी, मत्वरा और गोहाटी के लिए भी इलेक्ट्रिक हाइब्रीड पैसेंजर फेरीज का निर्मान यहीं हो रहा है, यानि देश के शहरों में आदुनीक और ग्रीन वाटर कनेक्टिविटी में कोची शिप्यार की भूमी का एहम है, मुझे बताया गया है कि हाल में आपने नौर्वे के लिए भी जीरो एमिशन इलेक्ट्रिक कारगो फेरीज डिलिवरी की है, यहां हाइड्रोजन फ्यूइल पर चलने वाले दुनिया के पहले फीडर कंट्रिनर वेशल के निर्मान पर भी काम चल रहा है, यह मेक इन इंडिया, मेक फ़र दे वर्ल्ड के हमारे वीजन को ससक्त करता है, भारत को हाइड्रोजन फ्यूइल आधारी ट्रांस्पोर्ट की तरफ ले जाने का जो हमारा मिशन है, उसको कोच्ची शिप्यार्ज और ससक्त कर रहा है, मुझे विश्वास है कि बहुती जल्द स्वदेशी हाइड्रोजन फ्यूइल रसेल फेरी भी देश को मिलेगी, साथियों, ब्लू एकोनामी, पॉर्ट लेट डेवलप्मेंट को और उसके करान हमारे मच्वारे भाई बहनों की एक बहुत बड़ी भूमी का मैं इसमें देखता हूँ, आज पी एम बच्ष संपदा योजरा से फिसिंग के लिए भी आधुनिक इंफ्रास्रक्टर बनाये जा रहा है, केंद्र सरकार डीप सी फिसिंग के लिए मच्वारों को आधुनिक नाव देने के लिए सब्सीडी दे रही है, किसानों की तरह ही मच्वारों को भी किसान क्रेडिट कार्ड की सुविदा दी गई है, ऐसे प्रयासों की वज़ा से बीते दस वर्षों में मच्छली उत्पादन और एक्सपोर्ट दोनों में कई गुना बढ़ोत्री हुई है, आज केंद्र सरकार सी फूर्ड प्रोसेसिंग में भारत की हिस्सेदारी को और बढ़ाने का प्रयास कर रही है, इससे बविष्य में हमारे मच्वारे साथ्यों की आए भी बहुत बड़ी बुद्धी होगी, उनका जीवन और आसान होगा, केरला का निरंतर तेज विकास हो इसी कामना के साथ, नए प्रोजेक्टी मैं फिर से एक बार आप सबको बहुत बहुत बधाई देता हूं, आप सभी को शुप कामना है, धन्यवाद. विक इंची कामना है, प्रोजेक्ट कामना है, प्रोजेक्ट बहुत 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 थी कामना है, thank you sir for sharing your wisdom and knowledge the state of kerala is very much indebted to you once again expressing our heartfelt gratitude and thanks